Good morning students. Today we will discuss about some two question answer of chapter sixth. देखो बच्चों, हम सिक्स चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर हैं उनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। आज हम सिक्स चैप्टर के नेक्स्ट टू क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, चैप्टर का नेम क्या है? सबसे पहले तो आपको चैप्टर का जो नेम है वो पता होना चाहिए बच्चों। चैप्टर नेम क्या है? Safety and first aid. Okay, चलो अब हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन है हमारा, how can a fire caused by electricity be put off. कहता है कि जो फायर होती है इलेक्ट्रिसिटी की वजह से उसको हम put off means put off का मतलब है अभी बुझाना, उसको हम कैसे पुट ऑफ कर सकते हैं, कैसे बुझा सकते हैं। तो देखो बच्चों, जब चैप्टर हमने पढ़ा तब हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रिसिटी की वजह की वजह से जो फायर होती है क्या उसको आप पानी से बुझा सकते हो? नहीं। क्यों नहीं बुझा सकते हो? अगर आप उस इलेक्ट्रिसिटी से फायर लगी हुई है, आग लगी हुई है, अगर उस के ऊपर आप पानी डालोगे तो क्या होगा? इलेक्ट्रिकल शॉक लगेगा। क्यों? क्योंकि जो पानी है, वाटर है, वो क्या है, कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी को, कंडक्टर है, मीन्स उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होके आपकी बॉडी तक आएगी और आपको इलेक्ट्रिकल शॉक लगेगा, मीन्स आपको करंट लगेगा। तो फिर आप इलेक्ट्रिसिटी की के अंदर जो आग लगी है उसको कैसे पुटअप करोगे, कैसे आप बुझाओगे? तो कैसे बुझाएंगे? A fire cause by electricity can be put off put up put off by throwing sand over it. कहता है कि जो फायर इलेक्ट्रिसिटी की वजह से लगती है उसको हम पुट ऑफ करेंगे किसकी, उसके ऊपर क्या फेंकेंगे, सैंड, बाई थ्रोइंग सैंड, कि उसके ऊपर हम सैंड थ्रो करेंगे, सैंड थ्रो करेंगे जिससे क्या होगा कि जो फायर है वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी। कैसे? और and its help of special fire extinguisher, और इसके लिए कोई स्पेशल फायर एक्सटिंगर है उसका हम यूज करेंगे। बच्चों फायर एक्सटिंगर्स होता है आग बुझाने वाला, फायर एक्सटिंगर आग बुझाने के लिए जो हम यूज करेंगे वो फायर एक्सटिंगर। अब देखो बच्चों, उस पर हमने कहा कि हम सैंड को थ्रो कर देंगे तो इससे क्या होगा, जब हमने उसके ऊपर रेत रेत फेंकेंगे, सैंड थ्रो मीन्स रेत फेंकना, जब रेत फेंकेंगे तो उससे क्या होगा कि ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो कट हो जाएगी, या हम कह सकते हैं कि एयर की जो सप्लाई है वो कट हो जाएगी। और ये जब हमने चैप्टर पढ़ा तब भी हमने पढ़ा था कि air is necessary for burning, जो एयर होती है या हम कह सकते हैं oxygen is necessary for burning, कि ऑक्सीजन है वो जलने के लिए ज़रूरी है। कोई भी सब्सटेंस है, चाहे किसी से भी आग लगी हो, चाहे वाटर में लगी, सॉरी ऑयल में लगी हो, चाहे इलेक्ट्रिसिटी में लगी हो, चाहे किचन में लगी हो, अगर उस पर, पर हम उसके सराउंडिंग में एयर की सप्लाई को हम बंद कर देंगे, मीन्स उस तक एयर नहीं पहुंचेगी, तो फायर है वो अपने आप ही एक्सटिंक्ट हो जाएगी। तो ऐसे ही यहाँ कहा गया है कि इलेक्ट्रिसिटी में लगी है तो उसमें क्या करेंगे, हम सैंड थ्रो करेंगे। सैंड थ्रो करने की वजह से क्या होगा कि वहाँ पर सैंड ऊपर आ जाएगा और एयर है वो नहीं पहुँच पाएगी और इसी वजह से जो फायर है वो क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी, बुझ जाएगी। और इस दूसरा क्या है, हम जो स्पेशल फायर एक्सटिंगर होते हैं उनका भी यूज कर सकते हैं फायर को एक्सटिंक्ट करने के लिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, क्वेश्चन नंबर टू है, what first aid would you provided in following case. कहता है कि फॉलोइंग केस दिए गए हैं, इनमें आप first aid क्या करोगे। मीन्स जैसे कि आपको फ्रैक्चर हो गया तो आपका सबसे पहला स्टेप क्या होगा, आप सबसे पहले क्या करोगे। ये तो है कि हम डॉक्टर के पास जाएँगे, लेकिन डॉक्टर के पास जाने से पहले भी आप क्या करोगे, तो इसके बारे में आप, वैसे तो आप इस क्वेश्चन को खुद भी लिख सकते हैं कि हम क्या करेंगे, फिर भी मैंने दिया है, आप देखो कि मैंने जो अपनी तरफ से दिया है कि हम क्या करेंगे। We should provide first aid in the following case are as follow. Following way से हम first aid प्रोवाइड करेंगे। पहला केस क्या है, in case of fracture. Fracture का मतलब है कि कहीं से हमारा हाथ फ्रैक्चर हो जाता है, टूट जाता है, तो उस दौरान हम क्या करेंगे, we should apply a splint to give support to crack bone and to avoid the unnecessary movement and take the victim to a doctor immediately. सबसे पहले तो हम स्प्लिंट उसको सपोर्ट के लिए एक पट्टी अप्लाई करेंगे, जो क्रैक बोन है, जो हड्डी टूटी हुई है उसके ऊपर स्प्लिंट पट्टी अप्लाई करेंगे, ठीक है, और किस लिए, उसको सपोर्ट के लिए, और अवॉइड करेंगे जो अननेसेसरी मूवमेंट है, मीन्स जो बोन्स ब्रेक होने के बाद जो अननेसेसरी मूवमेंट है उसको हम अवॉइड करेंगे, बल्कि वह उसी जगह उस जहाँ पर भी फ्रैक्चर है उसको वैसे ही हम बांध देंगे, ठीक है, सपोर्ट के लिए। और तुरंत and take victim to a doctor immediately. Immediately का मतलब होता है बच्चों तुरंत, और हम भी डॉक्टर के पास लेके जाएँगे। विक्टिम मीन्स जिसको चोट लगी है उसको बोलते हैं, मीन्स जो शिकार हुआ है वो शिकार हुआ है, यहाँ पर वो नहीं आएगा, मीन्स जिसको चोट लगी है वो, उसको तुरंत हम डॉक्टर के पास लेके जाएँगे। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आता है इन केस ऑफ स्ट्रेन। इस इन केस ऑफ स्ट्रेन का मतलब है कि कई बार नहीं कहते कि पैर पे ऐसे ही ज़्यादा बर्डन आ जाती है, नस पे नस चढ़ जाती है, पैर में नॉर्मल कहते हैं कि मलडक सी आ गई है, दर्द होने लगता है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, we should wrap the bandage around the joint of prevent it moving and soaked it warm water. कहता है कि हम क्या करेंगे, उसको जहाँ पर हमें मीन्स स्ट्रेन आया है, जहाँ पर दाब आई है, ठीक है, उसको रैप करेंगे किससे, बैंडेज की हेल्प से उस ज्वाइंट को हम क्या कर देंगे, रैप करेंगे। और ठीक है, और इसके साथ साथ सोक्ड it warm water, और गर्म पानी से उसकी क्या करेंगे, सिकाई करेंगे टू और थ्री टाइम से, दिन में दो तीन बार उसकी सिकाई करेंगे, पट्टी बांधेंगे, बैंडेज बाँध देंगे, और इसके अलावा उसके क्या गर्म पानी से सिकाई करेंगे दिन में दो तीन बार, ठीक है। और take the victim to the doctor, कि विक्टिम को किसके पास लेकर के जाएँगे, डॉक्टर के पास लेकर के जाएँगे।
ओके, उसके बाद थर्ड है बच्चों, in case of dog bite, अगर आपको कभी कुत्ता काट लेता है तो आप क्या करोगे, क्या करोगे बताओ आप, आप बताओ कि आपको क्या करोगे। पहले तो सबसे पहले क्या करना चाहिए बच्चों आपको, we should wash the wound with soap and water and apply an antiseptic cream. सबसे पहले तो वो वाउंड, उस घाव को जहाँ पर डॉग ने बाइट किया है तो उसको सोप से या वाटर से आप अच्छे से साफ़ करोगे। साफ़ करने के बाद उसके ऊपर एंटीसेप्टिक क्रीम लगाओगे और उसके बाद आप डॉक्टर को कहाँ पर लेकर के जाओगे, डॉक्टर के, के पास लेकर के जाओ, सॉरी विक्टिम को कहाँ पर लेकर के जाओगे, डॉक्टर को नहीं, विक्टिम को कहाँ पर लेकर के जाओगे, डॉक्टर के पास लेकर के जाओगे। और क्या लगवाओगे, anti rabies vaccine. Anti rabies vaccine क्या होता है बच्चों, जब कोई भी एनिमल हमें काटता है, डॉग बाइट करता है, कैट बाइट करती है, मंकी बाइट करता है, तो वो क्या करता है कि जो रेबीज वायरस है वो हमारी उसमें बॉडी में इंजेक्ट कर देता है। तो उससे प्रिवेंट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, उसके अगेंस्ट वैक्सीन लगवाना चाहिए। इसी वजह से जब डॉग हमें बाइट करता है तो हम क्या करते हैं, डॉक्टर हमें एंटी रेबीज वैक्सीन लगाता है। ठीक है, तो वही कह रहा है कि आप विक्टिम को डॉक्टर के पास ले जाइए और तुरंत वहाँ पर जाने के बाद आपको एंटी रेबीज वैक्सीन है वो लगवाना चाहिए। ठीक है, तो ये क्या थे बच्चों कि डिफरेंट सिचुएशन में आप क्या करोगे, डिफरेंट सिचुएशन कौन कौन सी कि फॉलोइंग first aid आप क्या प्रोवाइड करोगे डिफरेंट सिचुएशन में, फ्रैक्चर होने पर, स्प्रेन होने पर और डॉग बाइट करने पर। ठीक है, देखो बच्चों दो ही क्वेश्चन दिए हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, एक क्वेश्चन बिल्कुल छोटा सा ही है और एक थोड़ा सा बड़ा, थोड़ा सा बड़ा है वो भी नहीं, वो भी आसान है। ठीक है, तो दोनों क्वेश्चन आप अपनी फिर नोटबुक में करेंगे और इनको याद भी करेंगे। याद करने के बाद फिर से दोबारा से आप अपनी फिर नोटबुक में लिख करके देखेंगे। ओके, धन्यवाद बच्चों।